नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, मैं हूं गरिमा भारती। हमारे जीवन में जितना ग्रहों का प्रभाव पड़ता है उतना ही प्रभाव वास्तु का भी पड़ता है। आपके घर में क्या चीजें किस तरह से रखी हुई है, इसका प्रभाव आपके जीवन में उसी तरह से पड़ता है। आज हम वीडियो में चर्चा करेंगे कि आपके किचन में क्या चीजें आपके लिए हानिकारक साबित हो सकती है। इसके लिए हमारे साथ जाने माने ज्योतिषाचार्य दैवज्ञ डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी जी मौजूद हैं। आचार्य जी, आपका live cities में बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार।
वीडियो की शुरुआत से पहले आचार्य जी का आपको परिचय दे दें। आचार्य जी जाने माने ज्योतिषाचार्य हैं। अलग-अलग क्षेत्रों के लोग इनसे ज्योतिषीय परामर्श लेते हैं और साथ ही साथ अपने भविष्य के विषय, विषय में भी सलाह लेते हैं कि आगे क्या करना उनके जीवन के लिए बेहतर साबित होगा। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम वास्तु के विषय में चर्चा कर रहे हैं और खास करके चर्चा घर के उस हिस्से के विषय में कर रहे हैं जहां से पूरा दिनचर्या जुड़ा हुआ होता है, यानी कि किचन, रसोई घर। क्या चीजें रसोई घर में नहीं होनी चाहिए जिससे आपका जो पूरा जीवन है वो सुखमय रहे?
देखिए, किचन जो है, किचन की अगर वास्तु गड़बड़ है तो वस्तु जो है, वस्तु रूपी व्यक्ति जो है वह हमेशा परेशान रहेगा। ध्यान देने योग्य बात यह है कि आप अपने किचन की साफ सफाई निश्चित रूप से रखें। कभी भी अपने किचन में ध्यान दें, कभी भी अपने किचन में आप अपने किचन के ईशान कोण में या जहाँ पे आपका सिंक है वहाँ पे कभी भी गंदगी लगा के न रखें। अगर गंदगी आप रख रहे हैं, गंदगी का अंबार है, तो आप लाख प्रयास करेंगे, लाख मेहनत करेंगे, आपके घर में चीर चीरकालीन लक्ष्मी का वास नहीं हो सकता है। इसलिए अगर आपको कमाने के बावजूद आपके घर में, चूंकि घर में आप परिवार के जितने सदस्य हैं सभी मेहनत करके आ रहे हैं और पैसा भी लेके आ रहे हैं, उसके बावजूद भी घर में पैसा नहीं टिक रहा है, तो निश्चित रूप से आपको अपने किचन की, अपने रसोई की देखने की जरूरत है। रसोई घर में अगर ईशान कोण में किसी भी रूप में आप गंदगी फैला के रखे हैं और ईशान कोण का ईशा, रसोई का ईशान कोण अगर गंदगी से भरा हुआ है, वहाँ पे भार बना हुआ है, आपने कचरा का डब्बा रखा हुआ है, आप वहाँ पे कप कचरा रखते हैं, सप्ताह सप्ताह तक नहीं हटाते हैं, अगर सुबह का शाम में नहीं हटाए आपको तो रात में तो कचरा बिल्कुल रखना ही नहीं है। आप रात में जूठा बर्तन न छोड़ें, सिंक में जूठा बर्तन, चूंकि आजकल ट्रेंड में देखने को आया है कि लोग भोजन तो करते हैं गरिमा जी, और जूठा बर्तन जो वहीं जाके वो रख देते हैं, सिंक में छोड़ देते हैं। तो निश्चित रूप से जूठा बर्तन जो है आपको किचन में और अपने सिंक में नहीं रखना है। आपने, आपको कम से कम बर्तन का प्रयोग आपको करना चाहिए, या जो भी बर्तन है तो रात्रि में ही साफ सफाई करके, किचन की सफाई करके, स्लेब की सफाई करके, गैस का सफाई करके, गैस को पोंछ के, निश्चित रूप से आप ईशान कोण की सफाई करके सोने के पहले निश्चित रूप से एक जो है एक टिकिया जला के सोने जाना चाहिए। टिकिया मतलब कपूर का एक टिकिया ईशान कोण में जला के रखेंगे, कोई दुर्घटना, कोई परेशानी, कोई कष्ट नहीं होगा। जो भी रसोई में काम करेगा वह स्वस्थ और निरोग रहेगा। और ध्यान देने योग्य बात यह है कि किचन में कभी भी गरिमा जी झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। अक्सर देखने को लोग मिलता है कि, कि पूरे घर की सफाई लोग करते हैं और झाड़ू ले आकर किचन में रख देते हैं, झाड़ कर किचन में जाकर रख देते हैं, पूरे घर की गंदगी जाके किचन में लगा देते हैं। कभी भी आप ऐसा ना करें, घर की सफाई अलग करें और किचन की सफाई आपको अलग से करनी चाहिए। घर का कचरा किचन में ले, ना लेके जाएं, अन्यथा आपका, आपकी जो लक्ष्मी है वह रुष्ट हो जाएंगी और आर्थिक रूपी भी लक्ष्मी और भोजन रूपी लक्ष्मी में पे, पे भी आपको नराद, नराद, आपको परेशानी देखने को मिलेगा।
जी।
उन्नति के लिए और बेहतरी के लिए हम लोग आगे बात करेंगे। इसके साथ आप जैसे रात्रि का भोजन आपको बच जाता है, आप ध्यान दें कभी भी घर में गुथी हुई आटा जो है, आटा जिसे गुथ के आप प्रयोग कर लिए, 10-20 रोटियां खा लिया आपने, आप लोगों ने, जो आटा बचा किसी पात्र में रख के ढक के आप रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं। अगर आप ध्यान दें, अगर कभी भी आप ऐसा करते हैं तो आप अपने घर में भूत प्रेत को दावत दे रहे हैं। ऐसा करने से घर में अगर अकेले महिलाएं रह रही हैं, घर में अलग लोग रह रहे हैं, तो निश्चित रूप से डर और भूत और प्रेत का वातावरण बना रहेगा। कभी भी जूठा के साथ साथ आप घर में आप उतना ही आटा साने, उतना ही प्रयोग में लें जितना यूज हो जाए। कभी भी गुथा हुआ आटा रेफ्रिजरेटर में, फ्रिज में न रखें, अन्यथा आप भूत प्रेत को दावत दे रहे हैं और घर में स्त्री वर्ग को रोग बढ़ने के भी दावत दे रहे हैं। आप इसका ध्यान रखें। उसके बाद एनामिक भी महिलाएं होने लगती हैं तो खून की कमी होने लगेगी, इसलिए कभी भी गुथा हुआ आटा आप रेफ्रिजरेटर में न रखें।
जी। एक और बात जो किचन से जुड़ी हुई हो, अ, जुड़ी हुई रहती है, मैं जानना चाहती हूँ कि आखिरकार, अ, किचन में या रसोई घर में दरवाजे का क्या महत्व होता है, क्योंकि, अ, जितने भी नए तरह के घर बन रहे हैं, नया आर्किटेक्चर लोग, अ, डेवलप कर रहे हैं, आप देखते होंगे कि दरवाजे नहीं रहते हैं उसमें, डायरेक्ट डाइनिंग हॉल से जुड़ा हुआ रहता है। तो क्या किचन में दरवाज़ा होना ज़रूरी है या दरवाज़ा ना होना ज़रूरी है?
निश्चित रूप से हम लोग वास्तु की बात कर रहे हैं। अगर वस्तु और वास्तु की बात करें तो जब तक हम कपड़ा नहीं पहनेंगे, जब तक उसका ढांचा नहीं रखेंगे, तो उसकी शुद्धता का ख्याल कैसे रखेंगे। वास्तु के दृष्टिकोण से बिल्कुल किचन ओपन नहीं होना चाहिए, कि किचन का अपना वाल होना चाहिए, किचन का अपना दरवाज़ा होना चाहिए, इसलिए तभी किचन शुद्ध वाला है। ओपन किचन बिल्कुल ठीक नहीं है।
जी।
तो आपने आचार्य जी से जाना कि रसोई घर में यानी कि आपके किचन में क्या चीज़ें ज़रूरी है और किन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं रखना है, जिससे आपके घर का जो वातावरण है वो बिल्कुल खुशहाल रह सकता है। नहीं तो जो चीज़ें आचार्य जी ने बताई कि गुथा हुआ आटा हो या फिर कूड़ा करकट हो जिसे आप अपने किचन में रखते हैं, उनसे आपके जीवन में परेशानियां बढ़ सकती है, साथ ही साथ बीमारियों का भी आगमन आपके जीवन में हो सकता है। आप live cities के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप Facebook पेज पर भी हमें लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद।